स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे 240 वॉट विथ USB-C के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए Problem क्या है, क्योंकि रिसेंटली ही जैसे USB-C आया था, ये बात समझिए USB-C अलग है और जो USB data standard है दोनों अलग अलग चीज़ है। इसे जोड़ा जा रहा है USB 4 में, लेकिन उसके बावजूद भी USB का एक अलग, USB-C का जो जैक है उसका एक अलग पावर डिलीवरी प्रोटोकॉल है। तो उस प्रोटोकॉल को अपग्रेड कर करके पावर डिलीवरी बनाया गया था, USB-C PD power delivery. तो पावर डिलीवरी में इन्होंने जो सिस्टम दिया था उसमें ये 100 वाट तक का पावर दे सकते थे, जो कि काफ़ी सारे हल्के नोटबुक सबको कर सकता था और भारी नोटबुक को भी कर सकता है अगर आप उस टाइम उसे यूज नहीं कर रहे हो। जैसे मान लीजिए आपने, जैसे कोई भारी लैपटॉप है उसको आप लगा दिए, वो आराम से बैटरी चार्ज कर देगा, उसके बाद आपको जो करना कीजिए। लेकिन आप मतलब ये कर रहे हैं कि वो यूज़ कर रहे हैं तो उस टाइम Problem होता है कि वो बैटरी से मतलब जब भी वो स्पाइक मारता है तो वो बैटरी को ड्रेन करना रहता है, battery drain charge, drain charge, drain charge, ये बैटरी के लिए बहुत बुरा है इतना जल्दी जल्दी साइकिल चेंज करना। तो इसीलिए 100 वाट का जो सिस्टम है, मतलब टेक्निकली 120 तक खींच सकते हैं, लेकिन रियल वर्ल्ड में मतलब 96 के आसपास ही दे पाता है। तो मतलब 100 काफ़ी नहीं है लैपटॉप सबके लिए। और मोबाइल चार्जिंग में भी अगर आप बात करें तो जब फास्ट चार्जिंग का इतना जोर का क्रेज़ चल गया है, लोग 160 वाट पे मोबाइल को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं। तो ऑब्वियसली जब आप 100 में रोज दे रहे हो तो 160 तो होने से रहा। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या बन जाता है। अब प्लस थोड़ा प्रैक्टिकल सिचुएशन में आते हैं कि जैसे आपका गेमिंग लैपटॉप हो गया, भले आपको गेमिंग इंपॉर्टेंट लगे चाहे नहीं लगे, लेकिन वो एक बहुत बड़ा इंडस्ट्री है, उसके लिए बहुत, बहुत लैपटॉप्स बनते हैं, वो नहीं चल पाएगा, उसको कम से कम 150 से ऊपर चाहिए। प्लस वर्क स्टेशन, यानी जितने लोग मतलब सीरियस लैपटॉप लेते हैं जिसमें काम होता है, चाहे वो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हो, सिमुलेशन डिपार्टमेंट हो, या बहुत मतलब बहुत सारे डिपार्टमेंट जहाँ वर्क स्टेशन लैपटॉप लगता है जिसमें आपका क्वाड्रो ग्राफिक्स कार्ड सब लगता है, वो सब भी बहुत अपना समझ के बिजली खाता है, तो वो सब 150 से नीचे तो मुँह भी नहीं खोलने वाला। और कुछ कुछ होता है जो कुछ ज़रूरत से ज़्यादा खाता है, वो सब थोड़ा लेकिन स्पेशलिस्ट लैपटॉप कहलाएगा, उसके लिए लोड नहीं लेना है। नॉर्मल आम लोगों की आम ज़रूरतों में गेमिंग लैपटॉप हो, वर्क स्टेशन लैपटॉप हो, ये सबको 150 से ज़्यादा चाहिए होता है। और फिर हिसाब ये रहता है कि जो USB स्टैंडर्ड जो है ये यूनिवर्सल बनाना चाहते हैं, तो ये इसको लिमिट नहीं कर रहे हैं। टारगेट है कि इनका ये पावर टूल्स भी कर सके। जैसे आपका ड्रिल होती है उस समय आप देखते होंगे बैटरी का अलग अलग सिस्टम आता है ना, जैसे डिवॉल्ट का सस्ता वाला खरीदेंगे 18 वोल्ट आएगा, थोड़ा सा महंगा लेंगे 24 वोल्ट का, थोड़ा और महंगा लेंगे तो 48 वोल्ट का आएगा, ऐसे ऐसे करके बहुत सारे का, सबका अपना चार्जर है, सबका अपना स्टैंडर्ड, सबका अपना नौटंकी, सबका अपना हुआ है। तो वो सब हटा के अगर सबके सब USB-C करने लगे सबका भला होगा, तो वहाँ पे भी डालना चाहते हैं। फिर ई मोबिलिटी, ई मोबिलिटी में जैसे आपका कह लीजिए कि आ, साइकिल हो गया, इलेक्ट्रिक साइकिल हो गया, वो सब आराम से 200 वाट में अगर आप पावर दे पा रहे हो तो आराम से चार्ज हो जाएगा। फास्ट चार्जिंग नहीं होगा लेकिन चार्ज हो जाएगा, तो वो सब भी कर सकते हैं। और फिर जैसे वन वे स्कूटर सब देखने लगे, वन व्हील स्कूटर है, ये सब है, बहुत सारे छोटे चीज़ ई मोबिलिटी जिसे कहा जाएगा, व्हीकल नहीं, ई मोबिलिटी, वो सब भी चार्ज हो सके। और इनका टारगेट यही है कि वन चार्जर जो ये बनाना चाहते हैं, USB का जो यू को कंप्लीट करना चाहते हैं, उसके लिए इनको सीधे तौर पे बहुत पावर चाहिए ताकि ये सब कबाड़ ना रहे, ये सब बैरल जैक का नौटंकी ना रहे। यही एक सबसे बड़ा समस्या है कि इसीलिए USB-C power delivery होने के बावजूद भी हर जगह आपको देखने को नहीं मिलता, खास करके लैपटॉप पे।
तो समस्या क्या है, क्यों ना हम लोग इसको बम बम करते हैं। तो बम बम करने में सबसे बड़ा दिक्कत यह है कि करंट जैसे अगर आप डालते हैं तो करंट डालने में तार मोटा हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे जो लोग मेरा लाइव स्ट्रीम देखते रहे हैं उनको पता होगा मैंने ये बनाया था पावर, मतलब सॉरी एक्सटेंशन बनाया था। तो ये केबल है, बहुत एम्पेयर बर्दाश्त कर सकता है, ये कई किलोवाट का दे सकता है। अब सोचिए अगर ये तार आपके <laughs> मैं यूएसबी पोर्ट के लिए देने लूँ तो काम कैसे चलेगा। तो हिसाब वही है कि एम्पेयर में लिमिट होता है, आप बहुत मोटा नहीं बना सकते, मतलब बनाने का बना सकते, बस आदमी इधर उधर नहीं कर पाएगा। क्योंकि यूएसबी का तार जो हम लोग हमेशा देखते हैं, यहाँ तार थोड़ा उलझ गया मेरा, यूएसबी का तार इस तरह का पतला पतला तार देखते हैं, तो वही रहता है कि अगर आप मुंह खोल के बोलते कि हम एम्पेयर क्यों नहीं बढ़ाते, तो वही दिक्कत हो जाए, तार बहुत मोटा हो जाएगा। तो वो पहला समस्या। मोटा तार ऐसा नहीं होता कि हवा से बना रहता है, उसमें तार में ऐसा नहीं कि सिर्फ प्लास्टिक ज़्यादा, उसमें मेटल ज़्यादा खपत होता है, तो उसका एक लिमिट है कि आप कितना मोटा कर सकते हैं। फिर दूसरा होता है वोल्टेज क्यों ना बढ़ा दें। तो वोल्टेज में प्रॉब्लम है कि अगर वोल्टेज एक हद से ज़्यादा जाने लगा तो आप शॉक हैजर्ड एरिया में आ जाते हैं, यानी कि अब मान लीजिए कोई बच्चा उसको तार को चबाने लगा, वो टिक ट्विन हो जाएगा, तो बहुत सीरियस बात हो जाता है, शॉक हैजर्ड पहुंच जाता है, तो वोल्टेज बहुत ज़्यादा आप नहीं कर सकते। तो हिसाब ये है कि आ, मतलब साइंटिफिक जर्नल में वोल्टेज कितने पे हमारी इंसानी बॉडी में जाएगा इसका कोई एग्जैक्ट नंबर आपको नहीं दे सकता। कारण कारण ये है कि सबका स्किन का कंडक्शन थोड़ा अलग होता है, कितना स्किन पे डेड स्किन का लेयर है वो अलग होता है, कैल्सिफिकेशन कितना है सब अलग अलग होता है। तो लेकिन जनरली एवरेज ये माना जाता है कि अराउंड सिक्सटी वोल्ट डीसी के अगर आप नीचे हैं तो डीसी अगर आपका मतलब कोई बैटरी बैंक है जो फोर्टी एट वोल्ट के आसपास है, आप उसका अगर टर्मिनल पर हाथ रख दिए आपको झटका नहीं लगना चाहिए। बारह वोल्ट तो आप लोग छूते ही रहते होंगे, तो बारह वोल्ट चौबीस वोल्ट ये सब में दिक्कत नहीं है। फोर्टी एट पे सब लोग कहा कि नहीं नहीं इससे ऊपर रिस्क नहीं लेना है। कहने को लोगों का है कि भाई साठ तक आप जा सकते हो, लेकिन कोई उतना रिस्क नहीं लेना चाहता। तो टारगेट वही माना गया कि पूरी दुनिया में सेफ्टी स्टैंडर्ड के हिसाब से कि पचास वोल्ट के अंदर अगर आप रख रहे हैं तो उसे ह्यूमन सेफ कहा जाएगा। यानी कि अगर आ, मतलब ये कट गया तार, मान लीजिए किसी कारण से तार कटा और आपके इस बॉडी को टच किया, आपका बॉडी का स्किन रेजिस्टेंस रोक लेगा, आपके आर पार बॉडी की मतलब इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाएगा। तो ये इसका दूसरा फायदा होता है। ये इंसुलेशन हो, जैसे कि अगर मैं ये थ्री थ्री फेज कंडक्टर बात कर रहा हूँ तो इसमें बहुत ज़्यादा इंसुलेशन डाला गया है। उसका एक कारण ये भी कि मैं इसे हाथ में ऐसे पकड़ रहा हूँ ना हो जाए मेरा, कारण वही है कि इंसुलेशन इसे ऐसा भी बनाना पड़ता है कि मे, मतलब मेरा यूज़ को ये बर्दाश्त कर सके। इलेक्ट्रिक गाड़ी के चार्जिंग में है जो आप लोग तार देखते होंगे कि बहुत ज़्यादा मोटा रहता है, उसमें इंसुलेशन इतना इसलिए दिया कि आप बार बार उसे ऐसे ऐसे मोड़ रहे हो। घर में आप तार एक बार लगा दिए उसको ज़्यादा नहीं करता। जैसे कोई चार्जिंग स्टेशन में हर दिन उसको कम से कम सौ डेढ़ सौ बार तक इस्तेमाल अगर हो रहा है तो वो तार का इंसुलेशन उतना होना चाहिए मजबूत कि टिक सके उतना भी उसमें। इंसुलेशन का मतलब इंसुलेशन का दाम पचास वोल्ट के नीचे सस्ते में नहीं पड़ जाएगा, पचास से ऊपर सीधे आपको फुल मेंस लाइन का वोल्टेज देने का इंसुलेशन करना पड़ेगा, वो बहुत महंगा आता है। तो इसलिए समझ लीजिए दोनों का लिमिट बन जाता है कि भैया पचास वोल्ट से ऊपर आप जाना नहीं चाहते, पाँच एम्प जो है मैनेजेबल माना जाता है। और एम्प का एक और दूसरा साइड इफेक्ट, मान लीजिए आप केबल मोटा करके आप बम कर भी देते हैं तो एक दूसरा साइड इफेक्ट आता है कि उससे गर्मी बहुत ज़्यादा बनती है। वोल्टेज आप बहुत बढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आप एम्प बढ़ाने लगे, कुछ ही एम्प में बहुत ज़्यादा गर्मी पैदा होने लगती है, तो ये एक थोड़ा सा समस्या माना जाता है। तो बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड करके कि बेस्ट वोल्टेज क्या होगा, बेस्ट एम्पियर क्या होगा, Forty eight volts fifty five amps को चुना गया है। और इसमें अभी एक साइड इफेक्ट और ये इमेज आपको बार बार इंटरनेट पर देखने को मिल रहा होगा कि अगर इस कंडीशन में आपका मोबाइल चार्ज हो रहा है और आपने प्लग निकाला तो यहाँ आर्किंग होगी। तो ये आर्किंग को मैनेज करने का बहुत सारा तरीका होता है। पहला तक मटेरियल ही आप मजबूत बना दो कि झेल सके, जो आपके सारे स्विच समय होता है, जो बड़ा पंद्रह एम्पियर सबका आप स्विच देते हो ढक ढक करके ऑन ऑफ होता है, उसमें इतना मतलब हष्ट मजबूत मटेरियल रहता है कि आर्किंग होने के बाद भी वो टिक जाता है। लेकिन हाँ उसका लाइफ स्पैन है कि मतलब ऐसा नहीं कि वो आर्किंग होते रहेगा होते रहेगा, उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। मतलब समझ के बिना री के अगर आप करते तो वो सौ डेढ़ सौ बार ऑन ऑफ करने में ख़त्म हो जाता, अभी वो दस बीस हज़ार बार तक चल सकता है। तो वहाँ पे ये भी करेंगे कि मेटल थोड़ा सा इंप्रूव करेंगे। दूसरा है कि शायद इसमें स्नबर सर्किट डालें, वो या आईसी के अंदर इंटीग्रेटेड हो सकता है। तो स्नबर सर्किट का काम रहता है कि आर्क फॉर्म नहीं होने दे, मतलब थोड़ा सा होगा लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होने देंगे, ताकि ये आप, क्योंकि चार्ज लगाने टाइम को दिक्कत नहीं, क्योंकि लगाने का तब पावर वो तभी देगा जब वो Handshake कर लेगा, तो लगाने टाइम कोई दिक्कत नहीं, लेकिन निकालने टाइम वो पावर पूरा ले रहा है ना। आप जैसे मान लीजिए मोबाइल चार्ज कर रहे हैं, आपने बीस मिनट के लिए लगाया था, तो उसको मोबाइल को थोड़ी पता है कि वो बीस मिनट कब हुआ है, वो चार्ज हो रहा है हो रहा है हो रहा है, आपने पटाख से पॉइंट से निकाल दिया, वो कहीं जाना था निकाल दिया, तो उस टाइम आग लग जाएगा, उसमें तो दिक्कत हो जाएगा ना। तो स्नबर सर्किट इस्तेमाल हो सकती है, या कोई आ, मतलब ये माइक्रो कंट्रोलर के अंदर इंटीग्रेट कर सकते हैं फंक्शन जिससे डिस्कनेक्ट बर्दाश्त किया जा सके। और जो मैंने आपको बताया कि 48 वोल्ट को मतलब सबसे ऊपर माना जा रहा है, उससे ऊपर पे आप रिस्क में आ रहे हैं, तो सारी गाड़ी में भी धीरे धीरे जैसे हम लोग 12 वोल्ट इस्तेमाल कर रहे थे तो उसे अब आगे ले जाया जाएगा, उसे 48 वोल्ट पे ले जाया जाएगा। और कारण वही है कि 48 से ऊपर क्यों नहीं जा रहे हैं, वही है कि ज़्यादा वोल्टेज नहीं डालना चाहते, अनसेफ हो जाए कि मान लीजिए वो वोल्टेज चैसी में शॉर्ट मारा आपको लट ऊपर पहुंचा सकता है, तो वो कभी ना हो। इसीलिए जैसे अभी बॉश का मतलब बहुत सारी कंपनी बना रही है, फोर्ड इस्तेमाल करने लगी, लग्जरी कार्स में आने लगी है, और माइल्ड हाइब्रिड गाड़ी में भी इस्तेमाल हो रहा है कि क्योंकि बहुत बिजली खपत होता है आपके गाड़ी में आजकल, जैसे कि आपका एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, इंफोटेनमेंट सिस्टम हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, बहुत सारा चीज़ है, बहुत सारा हुआ है, इलेक्ट्रिक विंडोज़ है, तो इस कारण से ट्वेल्व वोल्ट में बहुत ज़्यादा एम्प ड्रॉ होता है, साइड इफेक्ट तार मोटा हो जाता है, तो इसीलिए गाड़ी का वजन कम करने के लिए वोल्टेज बढ़ा देना है, लेकिन वोल्टेज इतना नहीं बढ़ाना कि आपको झटका लगने लगे, तो ये सब लिमिट है। और वही समझिए आर्किंग इशू बारह वोल्ट के ऊपर होने लगता है। आप लोग बारह वोल्ट के साथ काम किए होंगे, अगर कोई रंच उंच इधर उधर गया होगा, फटाक फटाक स्पार्क मारता है, तो उसी से आपको समझ में आ जाना चाहिए कि बारह वोल्ट से ऊपर बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो लिमिट है, ऐसा नहीं कि ये लोग पाँच सौ वाट का क्यों नहीं कर दिए, दो तीन किलो वाट का क्यों नहीं कर दिए, वही समस्या है। तो अब बात करते हैं, चूँकि ये बहुत हाई एनर्जी की बात हो रही है, तो यहाँ Handshake जो है बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। मतलब पुराने सिस्टम्स में मतलब कोशिश की जाती थी कि रजिस्टर से आप काम कर लो कि ये रजिस्टेंस आप दे रहे हो तो मतलब आपको ये करना है, लेकिन वो सिस्टम अब हट चुका है पावर डिलीवरी में। अब आपको माइक्रो कंट्रोलर चाहिए। माइक्रो कंट्रोलर मतलब अगर आप कुछ नहीं करते हैं, मतलब सीधे फाइव वोल्ट देते हैं, वो अराउंड टू एम्स तक ड्रॉ करेगा। वो पावर, सारे पावर डिवाइस का लिमिट रहता है कि अगर डम पोर्ट चार्जर से आपको चार्ज किया जाता है फाइव वोल्ट टू एम्स तक आप ले लो, उससे ज़्यादा मत कुछ करो, तो वो सब तो हो गया ठीक है। लेकिन जैसे ही आप पावर डिलीवरी में आते हैं आपको Handshake चाहिए। अब Handshake जो है पहले था कि सिर्फ रजिस्टर हो, जैसे कि आपका आ, मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल है जो सी सी एस चार्जर है उसमें भी यही रहता है, रजिस्टर रहता है जैक में। और वो लोग ने बहुत स्मार्ट काम किया कि जैक जो है लॉकिंग है, आप लगाए तुक से लॉक हो जाता है। अब वो लॉक जैसी लॉक खोले बिना आप खींच के अलग नहीं कर सकते, जैसे ही अनलॉक करेंगे रजिस्टर हट जाएगा, रजिस्टर हट जाएगा, Computer को पता चल जाएगा कि आप प्लग हटाने वाले, वो डिस्कनेक्ट कर देता है, तो उनको आर्किंग का समस्या नहीं है। तो यहाँ पे Handshake बहुत बड़ा एक डेटा बैंडविड्थ है। मतलब अगर आप यूएसबी फॉरम में जाएंगे, इंप्लीमेंटेशन फॉरम में जाएंगे, तो उन्होंने पीडीएफ सेल करते हैं, ऑब्वियसली ओपन सोर्स है तो पूरा डिटेल आपको मिल जाए, लेकिन साइड इफेक्ट है बहुत कॉम्प्लिकेटेड डेटा है, यानी कि एक मतलब माइक्रो कंट्रोलर चाहिए बात करने के लिए। मैंने इस तरह का नीचे दे दिया है वीडियो जो ये टेक्सास इंस्ट्रूमेंट दिखा रहा है अपना USB-C का नेक्स्ट जनरेशन का कैसा उनका माइक्रो कंट्रोलर होगा। बहुत कॉम्प्लेक्स, मतलब ये जो आपको थोड़ा सा मतलब फ्लक्चुएशन दिख रहा है, वो फ्लक्चुएशन में वो डेटा भेज रहा है, मतलब बाइनरी कोड है कि लाइक जीरो जीरो वन में ये कोड होगा, ऐसे ऐसे करने पर ये होगा। और इसमें जो मेथड ऑफ चार्जिंग है वो भी अलग अलग हो सकता है, यानी कि फिक्स्ड वोल्टेज चार्जिंग, यानी कि आप डिसाइड कर लो आपको 28 वोल्ट चाहिए, 36 वोल्ट चाहिए, 48 वोल्ट चाहिए, 20 वोल्ट चाहिए, 5 वोल्ट चाहिए, जो भी चाहिए आपने डिसाइड कर लिया, बस काम खत्म, वो हो गया फिक्स्ड वोल्टेज चार्जिंग। ये आप मोबाइल और आपके डिवाइस के बीच में होगा। फिर है programmable power supply, PPS protocol. PPS protocol में ज़्यादा कंट्रोल मिल जाएगा ड्राइवर के पास, मतलब जो सिंक है जिसे कहा जाता है करंट सिंक है, वो डिमांड करे ए भैया हमको ऐसे पावर आप दो। फिर इसका एक और सिस्टम है जिसमें है एडजस्टेबल वोल्टेज सप्लाई। जैसे मान लीजिए किसी किसी केस में हो सकता है कि आप लैपटॉप चार्ज कर रहे हैं और लैपटॉप बनाने वाले ने ऐसा किया कि एक काम करो वोल्टेज मेरा सीधे जोड़ दो बैटरी से, मैं छेड़खानी नहीं करूँगा, वोल्टेज से मॉनिटर करूँगा, अगर ओवर चार्ज करूँ मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा, लेकिन होशियारी नहीं करूँगा। और वहाँ पे आप चाहते हो कि मुझे थ्रॉटल कंट्रोल मिले चार्जर पे, तो ये इस्तेमाल होगा एडजस्टेबल वोल्टेज सप्लाई। तो इसमें वो वोल्टेज को चार्जर के लेवल पे आप कम बेसी कर रहे हैं, लैपटॉप खुद होशियारी नहीं करेगा। तो ये सब समझ सकते हैं, ये बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोटोकॉल है, मतलब जो Handshake हो रहा है, ये बात हो रहा है और हर समय चलता रह रहा है। तो ये एक मतलब ऐसा चीज़ अब हो गया कि जैसे बहुत अगर आप दस साल पहले सबका यूट्यूब देखें तो काफ़ी लोग यूएसबी चार्जर में बैटरी से बना डबल ए बैटरी से बना ये सब अब नहीं हो सकता। अब आपको चाहिए माइक्रो कंट्रोलर। तो ये समझना इंपॉर्टेंट बात है कि 240 वाट तक का अगर आप पावर लेना चाहते हैं सेफली रिलायबली, तो बिना ढंग के माइक्रो कंट्रोलर से यह सब नहीं होने वाला। और इसी कारण से आप देखिए कि पावर डिलीवरी जो है, आ, कहने को कहिए तीन चार साल से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन आपके बहुत सारे पावर बैंक्स में नहीं आता। कारण वही है, वो मतलब ये आईसी पावर बैंक के दाम का बहुत खा जाएगा, बड़ा हिस्सा खा जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा लिमिटेशन बन जाता है कि कॉम हर कोई क्यों नहीं दो सौ चालीस डाल दे रहा है। वही है कि ये आईसी इंटीग्रेट करने में टाइम लगेगा, चाहे वो मदरबोर्ड मैन्युफैक्चरर हो, चाहे वो चार्जर मैन्युफैक्चरर हो, चाहे वो पावर बैंक मैन्युफैक्चरर हो, वो सबको ये इंटीग्रेट करने में फजीयत होगा। Handshake बहुत कॉम्प्लेक्स है। अब बात करते हैं यूएसबी इम्प्लीमेंटेशन फोरम का जो सबसे बड़ा बुद्धिहीनता है, ख़राब naming convention, bad naming convention. इनको आता ही नहीं नाम किसी चीज़ का कैसे देते हैं। अभी भी ये बहुत सारे नाम का हुहा लगा हुआ है। इनका हिसाब है क्योंकि यूएसबी फोर जो आ रहा है उसमें है कि हम सिर्फ USB-C port इस्तेमाल करें। चलो एक अच्छा काम किया, बढ़िया है। लेकिन जैसे इनको आदत था, खुजली होती है ना कि मतलब एक नाम देके ये संतुष्टि नहीं लेंगे, दो तीन देंगे और दो तीन वैरायटी बना के ही रहेंगे। तो इन्होंने कर दिया कि फोर्टी जी बी पी एस है, ज़रूरी नहीं कि फोर्टी जी बी पी एस हो, वो आपको ट्वेंटी भी मिल सकता है, तो दोनों अलग अलग का रेटिंग आएगा, ठीक है। डेटा है, डेटा के अंदर दो अलग अलग रेटिंग है, ट्वेंटी जी बी पी एस और फोर्टी जी बी पी एस। चलिए ठीक है, वो तो ठीक है। उसके बाद चार सौ, ये मतलब टू फोर्टी वाट का अलग पावर रेटिंग आएगा और दोनों एक ही केबल में हो ज़रूरी नहीं है, यानी कि आप आराम से मार्केट में कल को कई हज़ार रुपये का एक केबल ले सकते हैं जो आपका टू फोर्टी वाट का एकदम बम बम चार्जिंग दे रहा है। आपका हाई एंड मदरबोर्ड, मदरबोर्ड बोल रहा हूँ, हाई एंड लैपटॉप जो है हाई एंड चार्जर के साथ काम कर रहा है। लेकिन आप सोचेंगे उसको निकाल, मान लीजिए बैटरी चार्ज हो गया, आपने निकाल लिया, अरे मैं इससे हार्ड डिस्क लगा के थोड़ा डेटा ट्रांसफर कराता हूँ, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो केबल जो था सिर्फ डेटा पावर भेज सकता था, एक्सटेंडेड पावर इन्वेलप इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन डेटा नहीं शेयर कर पाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या है इसके साथ। तो और देख लीजिए नेमिंग तो ये लोग अभी कर रहे हैं, USB C power delivery standard three point one, point one कहाँ से डालते ये इनको हर चीज़ में खुजली हो गई, पॉइंट वन डाल दो, सीधे फोर फाइव सिक्स कर देते तो सबको आसानी से समझ में आ जाता कि क्या हो रहा है। लेकिन ये पॉइंट वन जो डालने लगे हैं, ये मतलब ये इसका पक्का मतलब है कि इंजीनियर बैठ के इसका नाम रख रहा है। इंजीनियर लोग को बड़ा बड़ा नंबर हजम हो जाता है तो वो लोग उसी जैसा नाम रखते हैं। तो ये बहुत ही ख़राब है। और इससे ये जो पावर रेटिंग और डेटा रेटिंग अलग अलग कर रहे हैं, इससे लोगों का पैसा बर्बाद होगा कि आप खरीद ले रहे हो, बाद में ले तरीके हमको डेटा के लिए अलग से खरीदना पड़ रहा है, उसके लिए अलग से खरीदना पड़ रहा है, क्योंकि जो केबल में दोनों होगा उसका दाम ज़्यादा होगा। और आप अमेज़न पर सबसे पहले कैसे सर्च करते हैं, show me the cheapest option, और जो जो कि रेटिंग क्लियर कट नहीं है, आप देख के कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये बहुत बहुत बुरा आइडिया है, इससे कन्फ्यूजन बहुत होता है। तो क्या कर सकते थे इसके जगह पे, मतलब मैं बोल तो रहा हूँ कि ये कर, गलत काम कर रहे हैं, तो कर क्या सकते थे। जैसे पीसीआई एक्सप्रेस का नेमिंग कन्वेंशन है, सिंपल जो है वो बोल रहे हैं, ज़बरदस्ती का नहीं थ्री पॉइंट है, थ्री पॉइंट ओ वन है, three point two X in two X है, नहीं नौटंकी नहीं, one X, four X, eight X, sixteen X, दिमाग लगाना ही नहीं है। फिर आपको जैसे ये सब बैटरी के बारे में बात करें, लिथियम आयन ये आपके पावर बैंक्स में होता है, लैपटॉप सब में होता है, नए वाले में नहीं होता, नए वाले में लिथियम पॉलीमर होता है। तो ये क्या है, एटीन सिक्स फिफ्टी, यानी कि एटीन मिलीमीटर का डायमीटर है, सिक्सटी फाइव मतलब समझिए मिलीमीटर इसका हाइट है। दिमाग ही नहीं लगाना है आपको, मैं आपको बोलूँगा एटीन सिक्स फिफ्टी आप समझ जाओगे, दूर से समझ जाओगे क्या है। फिर आपका इसका बड़ा भाई है ट्वेंटी वन सेवेंटी, ट्वेंटी वन मतलब ट्वेंटी वन मिलीमीटर डायमीटर है, ट्वेंटी वन सेवन ये मतलब सेवेंटी मिलीमीटर उसका हाइट है। तुरंत मतलब आपको लोड नहीं लेना। फिर जो निकोला टेस्ला नया, निकोला टेस्ला बोल रहा हूँ, इलॉन मस्क बैटरी डे में जो नया फॉर्मेट अनाउंस किए हैं वो है फोर्टी सिक्स एटी। समझ लीजिए एक बार भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कौन क्या है कैसे कर रहा है। पीसीआई एक्सप्रेस हो चाहे ये बैटरी इंफ्रास्ट्रक्चर, ये यूएसबी अलग है। अभी लॉन्च हुआ नहीं कि इन्होंने थ्री पॉइंट वन डाल दिया, तो यानी पॉइंट टू भी ये डालेंगे, पॉइंट फोर भी डालेंगे, फिर लोग बोलेंगे एक मिनट क्या है कैसे है, पीएचडी आपको करना पड़ेगा तब जाके समझ में आएगा। तो ये बहुत ही ख़राब नेमिंग कन्वेंशन है, इससे पब्लिक का बहुत नुकसान होगा। तो बात करते हैं भविष्य में क्या होना है। तो भविष्य में ये समझिए कि ईयू का जो लॉ इन्होंने डेवलप कर रहे हैं, ये जो है all types of electronic device covered by common charger, याद ज़रूर दें ये पुराना सिस्टम है, मतलब लॉ के केस में समझिए ना तो हर चीज़ दो तीन साल पीछे चलता है। तो ये कॉमन चार्जर में डाल रहे हैं कि mobile phone, tablet, digital camera, handheld video console, portable loud speaker, headset, ये सब कवर कर, लैपटॉप नहीं। तो आप बोलेंगे तो ये नहीं इस्तेमाल होगा, नहीं देखिए अगर इतनी सारी चीज़ में अगर USB-C लग ही जाता है, खास करके मोबाइल फ़ोन में, खास करके टैबलेट में, क्योंकि ये दोनों के केस में हाई पावर डिमांड का इस्तेमाल करने लगे, जहां आप 150 वाट का आउटपुट्स को क्रॉस कर गए, वहां पे सारे लैपटॉप मैन्युफैक्चर शांति से बोलेंगे फालतू का मैं क्यों हूँ हा कर रहा हूँ, USB-C ही दे देता हूँ। वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हाँ, लेकिन बाय लॉ रिक्वायरमेंट नहीं होगा कि लैपटॉप मैन्युफैक्चरर ये इस्तेमाल करे, यूएसबी स्टैंडर्ड इस्तेमाल करे, ज़रूरी नहीं है। ये सिर्फ मोबाइल फ़ोन, टैबलेट और ये सब कर देगा। हाँ, ये ज़रूर कह रहा हूँ कि अगर मोबाइल फ़ोन वाले जिस दिन लॉन्च किए कि मेरा डेढ़ सौ वाट का आ, मतलब समझ लीजिए क्या बोलते हैं चार्जर जो है आपका USB-C का नॉर्मल पावर डिलीवरी प्रोटोकॉल इस्तेमाल कर रहा है, नो प्रोप्राइटरी होगा नहीं कर रहा, तो आराम से लैपटॉप मैन्युफैक्चर स्विच कर जाएंगे। अभी भी बहुत सारे लैपटॉप मैन्युफैक्चर करते हैं, मैंने आपको बताया कि आप आराम से डेल का ले सकते हो जो USB-C 100 वाट पे चार्जिंग होगा, बस वो उतना नहीं है कि उतने में वो कंफर्टेबल चलेगा। हाँ भाई ग्राफिक्स कार्ड फुल चल रहा है, प्रोसेसर फुल चल रहा है, बैटरी भी चार्ज हो रहा है, वो सब नहीं हो पाएगा। तो जैसे ही 150 क्रॉस किया उस दिन पब्लिक खुद ब खुद मैन्युफैक्चर के पास जाएगी, भैया हमें आप USB-C दो, और USB-C इस्तेमाल होने लगेगा। तो ये समझिए एक थोड़ा सा पुश सही रास्ते पे दे देगा। और इससे समझिए कि कंपनी हो गई, जैसे कि ऑन सेमीकंडक्टर हो गया, टेक्सास इंस्ट्रूमेंट हो गया, माइक्रोटेक ये हो गया, माइक्रोचिप मैन्युफैक्चरर्स हो गया, ये सब बहुत सारी कंपनी होती है जो बना के बड़ी कंपनी को बेचती है। जैसे एप्पल खुद तो कुछ बनाता नहीं है ना, ऑब्वियसली वो खरीदेगा। सैमसंग का भी वही है, सैमसंग का कि मतलब ये माइक्रोचिप मैं टेक्सास इंस्ट्रूमेंट से खरीदूंगा, ऑन सेमीकंडक्टर से खरीदूंगा, ये सब बनाते हैं। तो ये सबको अगर जब सबको एक ही स्टैंडर्ड पर काम करना है तो ये क्या बेच सकते हैं? अभी तो आपको नौटंकी करते तो अभी तो आपको कुछ भी हम आपको सस्ते में दे देंगे, तो वो सब कब कैसे कर पाएंगे? अगर हर चीज़ के स्टैंडर्ड बन जाता है कि अब आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे कि टेक्सास इंस्ट्रूमेंट का लें कि हम माइक्रोटेक कॉर्पोरेशन का लें, तो हिसाब ये रहेगा कि अब इफिशियंसी पे बढ़ाना पड़ेगा। यानी कि मान लीजिए बोल रहा है 94% हम इफिशिएंट दे रहे हैं, दूसरा बोलेगा एक काम करो हम 96% इफिशिएंट दे रहे हैं। अब बोलेंगे 1-2% से क्या फ़र्क होता है? बहुत फ़र्क पड़ता है, लाखों लाख अडाप्टर्स ऐसे इस्तेमाल होते हैं at any point in time. तो लाखों लाख अडाप्टर का अगर 1-2% भी अप डाउन होने लगा पॉजिटिव डायरेक्शन में, बहुत बिजली बचेगा, कार्बन फुटप्रिंट घटेगा, सबका भला होगा। तो इसीलिए ये बहुत अच्छी बात है कि एक स्टैंडर्ड आने पे सबको इंप्रूव करना ही पड़ता है, ये बल्ले बल्ले हो जाएगा। और जो यूनिवर्सल पावर प्लग के पीछे हम लोग भाग रहे हैं, एक चीज़ है जो आप ऑस्ट्रेलिया में जाइए वो भी वही प्लग लगेगा, आप अमेरिका में जाइए तो भी वही प्लग लगेगा, आ, मतलब ब्रिटेन में जाइए वही लगेगा, जापान में जाइए वही लगेगा, पाकिस्तान में जाइए वही लगेगा। ये उसके काफ़ी नज़दीक पहुँच रहा है, एकदम अभी नहीं पहुँच गया लेकिन पहुँच रहा है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टच गया। क्योंकि 240 वाट अगर हो जाता है, मतलब आज से 5 साल बाद 240 वाट्स का, मतलब 200 वाट का आपको लोड नहीं लेना, 200 वाट के लिए आप शांति से यही लगाएंगे, ऑलमोस्ट आप पूरी दुनिया में ट्रैवल कर सकते हैं, आपको दिमाग लगाना हो वो चार्जर अडाप्टर फैंसी। और प्रॉब्लम है कि अडाप्टर सिर्फ इलेक्ट्रिकल कनेक्शन देता है, आपका ये तो करता नहीं है, वो क्या बोलते हैं Uh, मतलब फेस चेंज तो करता, ये फ्रीक्वेंसी चेंज तो करता नहीं, क्योंकि बहुत सारे जगह में आप 50 हर्ट्स हो सकता है और 60 हर्ट्स भी हो सकता है, दोनों 100 वोल्ट पे आपको मिल सकता है, 50 हर्ट्स 100 वोल्ट्स, 60 हर्ट्स, और अगर 50 60 हर्ट्स का इक्विपमेंट मिक्स एंड मैच किए बूम हो जाएगा। और फिर जहाँ वोल्टेज ज़्यादा है तो वहाँ पे वहाँ का लो वोल्टेज वाला लगा है वो बूम हो जाएगा, लो वोल्टेज वाले को हाई वोल्टेज में लगा है तो भी बूम हो जाएगा। तो वो सब के कारण एक ऐसा स्टैंडर्ड बन जाना जो आम लोगों की आम ज़रूरतों का डिमांड को सीधे हटा दे, भैया 200 वाट से कम का आपको ज़रूरत है, शांति से यूएसबी यूज़ करो, ये पूरी दुनिया में काम करेगा, ये बहुत अच्छी बात है। तो वही समझिए। और प्रोप्राइटरी चार्जर जितना हटेगा उससे सबका भला होगा। कारण ये तो काफ़ी लोगों के साथ मैं लिख के दे सकता हूँ, आप लोग अगर लिखेंगे कि मैंने लैपटॉप लिया था उसका चार्जर खराब हुआ या चार्जर खो गया, होता है लोगों के साथ होता है कि चार्जर है खराब हुआ, टूट गया, खो गया, इधर उधर हो गया, ला भैया उसका चार्जर का दाम साढ़े तीन चार हज़ार रुपया है, क्योंकि जो चाइनीज़ मिल रहा है मार्केट में उसका प्लग सही नहीं मैच कर रहा है, और ऑब्वियसली आप रिस्क नहीं लेना चाहोगे क्योंकि कोई स्टैंडर्ड है नहीं, सब अपने हिसाब से चार्ज कर देते हैं। तो ये बहुत अच्छे डायरेक्शन में यूएसबी एसोसिएशन मूव कर रहा है।
तो उम्मीद करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आप लोगों के काम आया, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया और एटलीस्ट समझ में आया कि 240 पे क्यों रुक गए हैं, पच्चीस किलो वाट क्यों नहीं दे दे रहे हैं। तो अगर ऐसा है आपको कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया, मज़ा आया, तो मैं आपसे कहूँगा कि लाइक कर दें, दोस्तों से शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएँ, उसमें मुझे चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कॉमेंट लेके मैं हर कॉमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप नहीं है तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।